113 के अंदर। अगेन इसमें भी क्वेश्चंस करोगे तो भी चल जाएगा, बट थोड़ा बहुत कंसेप्ट देख लो इसके अंदर, सुन लो क्या बोलता है। 113 Fair Value Measurement, ठीक है, अपने पास है 15-20 मिनट और है अपने पास, आ जाओ। स्कोप, स्कोप में क्या बोलता है देख लो। सबसे पहले Fair Value Measurement का मतलब क्या है। अब अपन इतने सारे IND AS पढ़े, इतने सारे IND AS में जहां जहां Fair Value रिफर किया गया है, जहां जहां क्या रिफर किया है, Fair Value रिफर किया गया है, तो जिधर जिधर Fair Value रिफर किया गया है उसका Fair Value कैसे निकालोगे वो उसका गाइडेंस देगा आपको IND AS 113, ध्यान रखना, ठीक है। अब कौन से कौन से फेयर वैल्यूज यहां कवर नहीं होते हैं, तो जो भी IND AS 2 का एनआरवी है वो यहां कवर्ड नहीं है, 116 का जो फेयर वैल्यू है वो यहां कवर्ड नहीं है, 102 का फेयर वैल्यू यहां कवर्ड नहीं है, और 36 का जो वैल्यू इन यूज है वो भी यहां कवर्ड नहीं है। तो सर बचा क्या, अरे 16 का फेयर वैल्यू, 38 का फेयर वैल्यू है ना, 105 का एफवीएलसी टेस्ट का फेयर वैल्यू, 36 का एफवीएलसी टेस्ट का फेयर वैल्यू, वो सब यहां कवर्ड हो जाता है, बराबर। आगे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में जो फेयर वैल्यू है वो सब यहां कवर्ड हो जाता है। आगे डेफिनेशन दिया हुआ है, what is the meaning of fair value. एक ही बात ध्यान रखो, फेयर वैल्यू सेलिंग प्राइस होती है, ठीक है, बेचने वाला दाम होता है फेयर वैल्यू। वो बोलते हैं price that would be received to sell an asset और pay to transfer liability between orderly transaction between market participant at the measurement date. जिस दिन का फेयर वैल्यू चाहिए अगर उस दिन ही इस आइटम को बेचते तो कितना मिलता, उसको बोलते हैं सेलिंग प्राइस। अच्छा, नॉर्मली नए नवेले असेट के लिए जो डे वन का परचेज प्राइस है और डे वन का सेल प्राइस सेम ही होता है, लेकिन पुराने असेट में वो अलग हो जाता है, ध्यान रखना। तो वो बोलता है कभी कभी, कभी कभी आपका इनिशियल रिकग्निशन पे fair value will be equal to TP, that is entry price and exit price same होगा, लेकिन कुछ कुछ केस में वो अलग होता है। कुछ कुछ केस में आपका डे वन का फेयर वैल्यू और टीपी सेम नहीं होता, उसके बारे में अपन 109 के अंदर बात करते हैं, ध्यान रखना। But anyways fair value is the exit price, ध्यान रखना, ठीक है। आगे फिर अब एक गाइडेंस दिया हुआ है, principal and most advantageous market. Suppose मेरे पास रिलायंस के शेयर्स है, अब रिलायंस के शेयर एनएसई पे भी ट्रेड होते हैं और बीएसई पे भी ट्रेड होते हैं, तो उस केस में मैं कौन से वाले मार्केट की वैल्यू को फेयर वैल्यू मानूंगा, बराबर। तो उसको बोलते हैं, उस केस में अपन देखेंगे सबसे पहला प्रेफरेंस दोगे आप प्रिंसिपल मार्केट को। किसको दोगे आप पहला प्रेफरेंस? प्रिंसिपल मार्केट को। What is the meaning of this? Principal का मतलब जहां वो ज्यादा वॉल्यूम में ट्रेड होता है, तो अगर वो एनएसई में ज्यादा वॉल्यूम में ट्रेड हो रहा है तो एनएसई का वैल्यू लोगे, अगर बीएसई में ज्यादा वॉल्यूम में ट्रेड हो रहा है तो बीएसई का वैल्यू लोगे, पहला। सेकंड, अगर आपके पास प्रिंसिपल मार्केट नहीं है तो you will consider the most advantageous market. अब मोस्ट एडवांटेजियस मार्केट आप कैसे निकालोगे, मेरी बात ध्यान से सुनना, ये बहुत क्रिटिकल पार्ट है, आधे लोग यही मिस्टेक करते हैं। देखो मैं आपको फटाफट से, अम, इसमें मेरा एग्जांपल है मेरे पास शानदार वाला, वो आपको दिखाता हूं फटाफट से, आ जाओ।
चलो इधर देखो, अब जब मोस्ट एडवांटेजेस मार्केट निकालोगे, if principal market is not available you will consider most advantageous market. अभी कैसे निकालोगे? आपको क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस दिया हुआ रहेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट दिया हुआ रहेगा, ट्रांजैक्शन कॉस्ट दिया हुआ रहेगा। मोस्ट एडवांटेजेस मार्केट निकालने के लिए आप दोनों खर्चे माइनस कर देना, ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी माइनस करना, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी माइनस करना। तो मोस्ट एडवांटेजेस कौन सा है? जहां आपको ज्यादा पैसा मिलेगा, 96। लेकिन अब मार्केट है कि फेयर वैल्यू क्या होगी? फेयर वैल्यू निकालने के लिए आप सेलिंग प्राइस से सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट माइनस करना, ट्रांजैक्शन कॉस्ट कंसिडर मत करना। मतलब when you want to consider most advantageous market you will deduct all the cost. लेकिन एडवांटेजेस मार्केट मिलने के बाद जब आपको पूछे फेयर वैल्यू कितनी है तो आप सिर्फ selling price minus transportation cost बोलोगे। तो इस केस में मेरी फेयर वैल्यू कितनी होगी मार्केट की? 100 रुपया होगी, ध्यान रखना, बराबर। तो मैंने दो स्टेप प्रोसीजर दिया हुआ है। In case of most advantageous market there is two step procedure. पहला ढूंढो what is the most advantageous market, वहां सब माइनस कर दो, और फिर जब आपको मिल जाए मोस्ट एडवांटेजेस मार्केट तो उसमें सेलिंग प्राइस में सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट माइनस करना, ध्यान रखना। क्लियर वाला पार्ट खत्म कहानी इसकी। ये पहला केस है जहां we discuss about transportation sorry principal market and most advantageous market, और इसमें मैंने बताया कैसे निकालना है। उसके बाद second case, fair value for a non financial asset. Suppose आपका पीपी वगैरह है तो उसकी फेयर वैल्यू क्या होगी? तो वो बोलता है जो भी इसका हाईएस्ट एंड बेस्ट यूज है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक प्रॉपर्टी है, मैं करंटली उसको स्टूडियो की तरह यूज कर रहा हूं, लेकिन इफ आई वांट मैं इसको ओयो बना सकता हूं, मैं इसको क्लब बना सकता हूं, मैं इसको ब्यूटी पार्लर बना सकता हूं। तो अब which is the highest and best use possible, जो करंट यूज करो उससे फर्क नहीं पड़ता है, पॉसिबल क्या highest and best use, beauty parlour. तो ये मेरा फेयर वैल्यू होगा पीपीई का। हाँ, हाईएस्ट एंड बेस्ट यूज तब लेना when it is physically possible, legally permissible, financially feasible. मतलब बेसिकली इस प्रॉपर्टी को ब्यूटी पार्लर में कन्वर्ट करना फिजिकली पॉसिबल है, लीगली परमिसेबल है, फाइनेंशियली फिजिबल है, तो ही आप ये वैल्यू लोगे। सपोज गवर्नमेंट ने अलाउ नहीं किया ब्यूटी पार्लर बनाने को, बोला भाई साहब ब्यूटी पार्लर नहीं बनेगा, वो बोलते असली चेहरा दिखाया जाएगा हर इंसान का, no beauty parlour no makeup. तो उस केस में next highest and best use कौन सा था? क्लब। तो अपन क्लब वाली वैल्यू कंसिडर करेंगे, ध्यान रखना। कल खत्म हो गई इसकी कहानी। उसके बाद आपका आता है फेयर वैल्यू हायरार्की। अब ये फेयर वैल्यू हायरार्की जबरदस्त चीज है, इसका मतलब क्या, ध्यान से सुनना, फेयर वैल्यू हायरार्की का मतलब क्या है, इसके लिए भी अपन किताब में जाता है, फटाफट से क्या बोलता है देख लो इधर। वो बोलता है there are some fair value rules. अगर आपके पास कोई भी इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स है, डिबेंचर्स है, प्रेफरेंस शेयर्स है, तो अगर ये equity debenture preference share active market में ट्रेड होते हैं, मतलब वो लिस्टेड है, तब तो आप वो जो मार्केट पे ट्रेड हो रहा है, जो प्राइस है, वो कंसिडर कर लो। अगर इनका कोई भी एक्टिव मार्केट नहीं है तो उस केस में you will you will enter into fair value hierarchy. Now what is the meaning of fair value hierarchy? यहां तीन लेवल ऑफ इनपुट्स है, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, बराबर। अगर आपके पास खुद का एक्टिव मार्केट का फेयर वैल्यू नहीं है तो आप आइडेंटिकल कंपनी का फेयर वैल्यू उठा लेना। आइडेंटिकल मतलब exactly a replica of your company, उसका अगर कोई कोटेड प्राइस है तो आप वो कंसिडर कर लेना। अगर आपने वो कंसिडर किया विदाउट एनी एडजस्टमेंट तो उसको बोलेंगे आपने लेवल 1 इनपुट का फेयर वैल्यू कंसिडर किया है। अच्छा, अगर आपके जैसी एग्जैक्टली आइडेंटिकल कंपनी नहीं है तो आप लोग सिमिलर कंपनी का कोटेड प्राइस, कोटेड मतलब लिस्टेड कंपनी का प्राइस। तो सिमिलर कंपनी का प्राइस अगर आपने लिया तो हम बोलेंगे आपने लेवल टू का इनपुट यूज किया है। अगर आपके पास ना ही कोई आइडेंटिकल कंपनी है ना ही कोई सिमिलर कंपनी है, तो उस केस में you, you will use valuation techniques, जो है लेवल थ्री का इनपुट। वैल्यूएशन टेक्निक में जो आप एस एफ एम में सीखते हो ना, dividend discount model, Gordon growth model, discount cash flow model, तो वो सबसे जो आप, आपको मिलती है फेयर वैल्यू, उसको बोलते हैं लेवल थ्री का इनपुट का फेयर वैल्यू। ध्यान रखना। अगर आपके खुद के ही शेयर्स, ये जो इक्विटी शेयर्स है, अगर ये खुद ही लिस्टेड होते तब तो हायरार्की में घुसना ही मत। खुद की फेयर वैल्यू नहीं है, खुद की एक्टिव मार्केट की वैल्यू नहीं है, तभी आप हायरार्की में घुसोगे। आइडेंटिकल कंपनी यूज किया लेवल वन, सिमिलर यूज किया लेवल टू, और टेक्निक यूज किया तो लेवल थ्री। ये बात ध्यान रखना। अब इसमें थोड़ा और डिटेलिंग है, डेप्थ में चले जाएगा थोड़ा सा और, ये सुनना मेरी बात। आइडेंटिकल कंपनी का लेवल वन पता है कब होगा? अगर आइडेंटिकल कंपनी का आपने फेयर वैल्यू यूज किया है विदाउट एनी एडजस्टमेंट, तो बोलेंगे लेवल वन का इनपुट। अगर इसमें आपने छोटे मोटे एडजस्टमेंट किए, भले इनसिग्निफिकेंट एडजस्टमेंट किए और छोटे मोटे एडजस्टमेंट करके कंसिडर किया वैल्यू, तो हम कहेंगे it will be level two input. और अगर आपने आइडेंटिकल कंपनी का डेटा यूज किया और बहुत सिग्निफिकेंट एडजस्टमेंट किए तो लेवल थ्री इनपुट, ध्यान रखना, बराबर। उसके आगे अगर आप सिमिलर कंपनी का डेटा यूज करते हो विदाउट एनी एडजस्टमेंट तो लेवल टू का इनपुट होता था, लेकिन अगर इसमें आपने एडजस्टमेंट किया, अब वो सिग्निफिकेंट हो कि इनसिग्निफिकेंट हो, लेवल थ्री इनपुट माना जाएगा। इस बात का आप ध्यान रखना। Yes, perfect. Hello sir, just want to say thank you. I am a chartered accountant and cleared FR with exemption in exemption, uh, because of your helpful videos. This is the comment we are all making for next marathon. अच्छा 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 अच्छा, बोलता है मैं मैनिफेस्ट कर रहा हूँ, वो बोलता है कि मैं मई ट्वेंटी में क्लियर करके और अगले मैराथन में आके कमेंट करूंगा। क्या बात है भाई साहब। चलो एनीवेज अब आ जाओ, अब इसके कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं क्या? आ जाओ क्वेश्चंस करते हैं फटाफट से इसके, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से। क्या शानदार तरीके से निपटा रहे हैं अपन, मजा आ रहा है एकदम ही मेरे को तो। जो काम के क्वेश्चन है वो करते हैं इसके। अच्छा इसके आधे क्वेश्चन तो है ना, मतलब अगर आप देखोगे ना तो इसके आधे से ज्यादा क्वेश्चन एस एफ एम वाले हैं, मतलब वो कंसेप्ट से रिलेशन में ही नहीं, एस एफ एम का टेक्निक यूज करने का है। सुन लो कैसे करने का है। सपोज इलस्ट्रेशन नंबर फोर है अपने पास, क्या बोलता है, अपने पास फाइव परसेंट इक्विटी शेयर्स है जो आपने टेन करोड़ में एक्वायर किए थे, बराबर। अब कंपनी क्या बोलता है, कंपनी प्रोसेस में है फाइनेंशियल बनाने के। अब क्या हो गया, अपने को इस जो फाइव परसेंट शेयर्स है इसका आज का फेयर वैल्यू चाहिए जो मेरे पास नहीं है। तो मैं क्या कर रहा हूं, मेरे पास कुछ डेटा दिया हुआ है कि ये ना किस ऐसे सिमिलर केस में किसी ने ट्वेंटी परसेंट एक्वायर किया था सिक्सटी सी आर में, और अपने को ये दिया हुआ है enterprise value divide by EBITDA, है ना, E, EV divide by EBITDA is equal to eight, है ना, और अपने को बोला एबिटा इज फोर्टी, तो आपको इससे एंटरप्राइज की वैल्यू मिल जाएगी। दैट इज अगर आप ये फोर्टी है तो ये कितना हो जाएगा, तो मैं बोल दूं क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको आंसर आ जाएगा, है ना, सॉरी ये नहीं, ये फोर्टी है, एबिटा 40 है, तो ईवी कितना हो जाएगा? तो आपका EV will be 8 into forty, that is equal to 320। अब इस, ये तो पूरे कंपनी का वैल्यू हो गया, इसमें आपके पास कितना 5% है, तो आपका 5% कितना हो जाएगा, 320 इंटू 5% 16। अब वो बोलता है ये तो नॉर्मल प्राइस है, लेकिन इसमें आपको 5% का लिक्विडिटी डिस्काउंट और 5% का एनसीआर डिस्काउंट लगाना पड़ेगा। जब डिस्काउंट बोले तो माइनस कर देना, तो 5 प्लस 5 10% माइनस करना है, तो माइनस कर देना 10%, तो कितना आएगा माइनस 10%, तो आएगा 14.4। ये आपके शेयर्स का वैल्यू है। बेसिकली मैं बोलूँ आपने वैल्यूएशन टेक्निक यूज किया, लेवल 3 इनपुट यूज किया आपने, बट वो पूछा नहीं अपने से। 14.4 इज द आंसर, खत्म कहानी। फिर आएगा आपका इलस्ट्रेशन नंबर 5, ये भी मस्त क्वेश्चन, टाइम पास क्वेश्चन है। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। बोलता है 5 साल के कैश फ्लोज है, कैश फ्लोज दिखे नहीं के डिस्काउंट कर देना, और टर्मिनल वैल्यू दिया हुआ है। याद है कि आपका एसएफएम दिल धक हुआ कि एसएफएम सुनकर, हाँ आने वाला ना एफआर के बाद वो भी, हाँ। तो ये सब का आप डिस्काउंटिंग करोगे, क्या बोलता है 11% कैपिटल है, weighted average cost of capital, 11% पर डिस्काउंट कर देना। टोटल डेट कितना है 1465, तो जो भी प्रेजेंट वैल्यू टोटल आएगी 1465 कर देना, माइनस डेट है इसलिए, और कैश का बैलेंस दिया हुआ है तो कैश सरप्लस है तो ऐड कर देना, ऐड कर देना। इससे आपको पूरे कंपनी का वैल्यू मिल जाएगा। अपने को पर शेयर का वैल्यू पूछा है, वैल्यू पर शेयर, तो divide by number of shares कर देना, तो आपको मिलेगा वैल्यू पर शेयर। खत्म कहानी, सिंपल है वाला पार्ट। यस और नो? यस। आगे बढ़ जाए, चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है ये वाला पार्ट, क्वेश्चन नंबर 6 तो सिमिलर है, 6 टाइम पास है, 7 भी इजी है, 7 नहीं इतना। 8 पे आ जाओ, ये एलडीआर का पापा स्क्वायर है, है ना, ये एलडीआर स्क्वायर है भाई साहब, मस्त क्वेश्चन एकदम। क्या बोलता है सुनना, बोलता है डी कमीशनिंग का वैल्यू ढूँढने का है हमने को। अब मैंने क्या कहा था, डी कमीशनिंग का वैल्यू ढूँढने का इसके अंदर। तो आप बोलोगे सर प्रेजेंट वैल्यू है, अरे इतना आसान नहीं है। सपोज डी कमीशनिंग हम क्या कहते हैं, 10 इयर्स के बाद इंकर करना है 100 करोड़। अब ये 100 करोड़ इंकर करना है कैसे मालूम पड़ा, तुम समझ रहे हो? तो ये 100 करोड़ निकालना सिखाएगा तुमको अब वो, इतनी इतनी होशियारी इसकी। तो कुछ नहीं करना है, जो भी क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दिया चुपचाप यूज करते हुए चलना उसको। मैं बता दो कैसे, सुन लो। बोलता है डी कमीशनिंग का वैल्यू चाहिए, 10 साल के बाद इंकर करना है उसको, ठीक है। तो सपोज आपको मालूम पड़ा कि 10 इयर्स के बाद 100 करोड़ इंकर करना है, बराबर। तो आपको उसकी आज की वैल्यू कैसे मिलेगी, डिस्काउंट कर देना फॉर 10 इयर्स, बट वो सब सिखाऊँगा मैं कैसे करना है। क्या क्या बोला सुन लो। बोलता है कुछ लेबर कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा, अब वो दिया हुआ है इतना इंकर करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी 25%, इतने इसका प्रोबेबिलिटी 50%, इसका 25%, तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करो आपको अमाउंट मिलेगा। चलो मैं आपको सिखाता हूँ कैसे मिलेगा। इधर देखो मैंने सॉल्व किया हुआ है इसको आपके लिए, ये रहा। तो लेबर कॉस्ट वगैरह आपको मिला, ठीक है। उसके बाद और क्या बोला हुआ है, फिर बोलता है overhead cost is 80% of labour cost, तो बोलो ऐड ओवरहेड कॉस्ट क्या है, कितना है वो 80% लेबर का, लेबर का 80% ऐड करो। फिर क्या बोलता है, फिर बोलता है there is a profit markup 20%, तो ऐड कर, प्रॉफिट मार्कअप ऐड कर। तो मैंने बोला जितना भी टोटल कॉस्ट है उस पे प्रॉफिट मार्कअप लगा दे, लगा दिया। फिर आगे क्या बोलता है, आगे बोलता है ये सब एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन है, अपने को इन्फ्लेशन भी लेना पड़ेगा, बराबर। तो इन्फ्लेशन कितना है अपने लिए, तो बोलता है मेरे ख्याल से estimate at premium five percent real cash flow monetary value में। तो अब कैसे करेंगे, ध्यान से मेरी बात सुनना। ये जो फाइव परसेंट का प्रीमियम है ये अपन लगा देंगे, तो टोटल जो भी वैल्यू आई उस पर फाइव परसेंट प्रीमियम ऐड कर दिया, वेरी गुड, ठीक है। प्रीमियम बोला तो प्रीमियम मतलब ऐड करना होता है, तो प्रीमियम ऐड किया। फिर बोलता है अच्छा इन्फ्लेशन नीचे दिया हुआ है four percent over the period of ten years. अब इन्फ्लेशन आप कैसे करते हो, आपको करना पड़ेगा one point zero four raise to ten. ये जो भी फैक्टर आपको आएगा वो इतना आता है one point four eight zero two, कैलसी पे करोगे तो आएगा, है ना। ये आपके दस साल के इन्फ्लेशन का एनुइटी फैक्टर है, ठीक है। बस जितना भी वैल्यू है उसको इस one point four eight zero two से मल्टीप्लाई कर देना, आपको मिलेगा डीकमीशनिंग का वैल्यू। बट जो डीकमीशनिंग का वैल्यू मिला वो दस साल के बाद का वैल्यू मिला है आपको, बराबर। जैसे मैंने क्या बताया, डीकमीशनिंग का फेयर वैल्यू टेंथ ईयर के एंड पे इतना है, मेरे को आज का चाहिए, तो मैं इस वैल्यू को अगर दस साल से डिस्काउंट कर दूंगा तो मुझे आज का वैल्यू मिल जाएगा ना। तो उसके लिए मुझे डिस्काउंटिंग फैक्टर चाहिए, उसका इंफॉर्मेशन दिया हुआ इधर, है ना, कि आपका वो आर आर एफ और आर एम दिया हुआ है मेरे ख्याल से, आप सीखते हो ना C A P M model, capital asset pricing model, उससे दिया हुआ है आपको, है ना। तो five plus three point five that is eight point five का, तो एट पॉइंट फाइव का डिस्काउंटिंग फैक्टर है। बस ये दस साल के बाद की वैल्यू थी। दस साल के बाद की वैल्यू कैसे मालूम पड़ा सर? अरे आपने दस साल का इन्फ्लेशन ऐड किया ना इसके अंदर, दस साल के बाद की वैल्यू मिली, डिस्काउंट करो इससे मिलेगा आज का present value of decommissioning, that's it. हाँ कल क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। ये क्वेश्चन हो गया। उसके बाद एक और शानदार क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन नंबर वन, क्या बोलता है ध्यान से सुनना। सबसे पहले बोलता है हमारे पास दो मार्केट है, मुंबई मार्केट, कोलकाता मार्केट, ठीक है। अब वो बोलता है मुंबई मार्केट में आपको बेचोगे तो कितना मिलेगा, टू नाइंटी मिलेगा, कोलकाता में टू एट्टी मिलेगा। अब पहले बोलता है मुंबई प्रिंसिपल मार्केट है तो फेयर वैल्यू क्या रहेगा, बोलता है fair value if Mumbai is the principal market. जब प्रिंसिपल मार्केट है तो डायरेक्टली प्रिंसिपल मार्केट की फेयर वैल्यू लेने का। फेयर वैल्यू के लिए फेयर वैल्यू और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ही माइनस करना, तो आपका जवाब कितना रहेगा, two ninety minus forty, that is sorry forty नहीं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट थर्टी, तो टू सिक्सटी रहेगा। वेरी गुड आंसर पिंकी। आगे बढ़े, यस। फिर बोलता है second case, what should be the fair value if none is the principal market. तो आपको निकालना पड़ेगा मोस्ट एडवांटेजियस मार्केट। अब आप वो कैसे निकालोगे, सारे खर्चे माइनस करो, two ninety minus forty minus thirty तो आएगा टू ट्वेंटी, और कोलकाता का सब माइनस करो, two eighty minus twenty minus thirty आएगा टू थर्टी। कौन सा एडवांटेजेस है, टू थर्टी वाला। लेकिन फेयर वैल्यू कितनी है, फेयर वैल्यू के लिए सिर्फ टू एट्टी और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट थर्टी कंसिडर करोगे, that is two fifty is the fair value. Simple, खत्म। फिर है ना कुछ एक्सपोर्ट का बात किया हुआ है केस नंबर बी में, है ना। केस नंबर बी में क्या बोलता है, बोलता है हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, लेकिन आप एक्सपोर्ट सिर्फ फिफ्टीन परसेंट कर पाओगे और एक्सपोर्ट महंगे में करोगे टू एट्टी में, तो मैं बोलूं सबसे ज्यादा प्राइस तो यहीं मिलने वाला है, लेकिन आप सिर्फ फिफ्टीन परसेंट एक्सपोर्ट कर पाओगे। तो बोलता है क्या एक्सपोर्ट की वैल्यू को आप फेयर वैल्यू मान सकते हो क्या? मैं बोलूँ आंसर इज नो। वाई? एक्सपोर्ट की जो मार्केट है वो आपकी प्रिंसिपल मार्केट नहीं हो सकती। क्यों? प्रिंसिपल मार्केट वो होती है जिधर आप मैक्सिमम वॉल्यूम में ट्रेडिंग करते हो। मैं बोलूं आपका मैक्सिमम वॉल्यूम तो डोमेस्टिक मार्केट में एटी फाइव परसेंट हो रहा है, तो domestic market is your principal principal market. जो एक्सपोर्ट की वैल्यू वो नहीं लोगे बिकॉज ये हिंट है कि ये प्रिंसिपल मार्केट नहीं है। अब डोमेस्टिक में भी दो है ना सर, उसका डिस्कशन उन्होंने नहीं किया, डोमेस्टिक में कौन सी वाली लेंगे, इन्होंने बोला डोमेस्टिक की लेंगे बस, एक्सपोर्ट की नहीं ले सकते। क्लियर है वाला पार्ट, खत्म, आगे बढ़ जाते हैं। यस, आगे बढ़ जाए, लेट्स प्रोसीड फर्दर। तो ये अपना IND AS, ओ भाई साहब 113, मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी मत समझना, सीए स्टूडेंट हूं मैं। अरे वाह सर वाह, आहा, अरे आहा, हो गया। तो ये अपना 113 भी हो गया।